Hello friend, welcome to the channel Solution. हमारे GPAT, NIPER, drug inspector, pharmacist exclusive series में आपका स्वागत है। इस सीरीज में हम बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक को टेबुलर फॉर्म में, शॉर्ट में, विदाउट एनी एक्स्ट्रा एक्सप्लेनेशन। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। हमारा टाइटल है different forms of angina pectoris with their significance. Angina एक ऐसा कंडीशन है जहां पे हार्ट को उतनी ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं हो पाती जितने की आवश्यकता होती है। तो coronary artery में या तो स्पाज्म हो गया हो या फिर प्लैक का डिपोजिशन हो गया हो तो फिर आपको ये प्रॉब्लम होता है, जो कि left side characteristic chest pain के साथ जाना जाता है और जो कि रेडिएट होता है अपर आर्म की ओर। तो इसके कौन कौन से फॉर्म हैं? इसका तीन टेबल क्लासिफिकेशन है। पहला है आपका स्टेबल, इसी को हम लोग बोलते हैं क्लासिकल, या इसी को बोलते हैं एक्सर्शनल, या इसी को बोलते हैं एथेरोस्क्लेरोटिक Angina. अब भाई कभी आपने सुना है कि क्या कोई टॉपिक ही इंपॉर्टेंट हो, हेडिंग ये है। अगर आपको ये पूछा कि स्टेबल का दूसरा नाम क्या है, क्लासिकल, और क्या नाम है एक्सर्शनल, और क्या काम है, नाम है सॉरी <laughs> वह आपका एथेरोस्क्लेरोटिक। तो इतने सारे नाम, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। स्टेबल हर नाम समझा रहा है। स्टेबल मतलब जो स्टेबल है, जिसको आराम करने पे वो ठीक हो सकता है। क्लासिकल है, चलता आ रहा है। एक्सर्शनल है मतलब आपने एक्सर्शन लगाया, वहां पे वर्जन लगाया, काम किया, एक्स्ट्रा वर्क लगाया तो हुआ। एथेरोस्क्लेरोटिक मतलब वहां पे एथेरोमा की वजह से जनरेट हुआ। तो ये आपका नाम ही समझा रहा है कि इसकी क्या-क्या सिग्निफिकेंस हो सकते हैं। दूसरा है अनस्टेबल, जो कि स्टेबिलिटी नहीं होगा, आप रेस्ट करोगे तो भी शायद पहले से ठीक ना हो। उसके बाद है आपका क्रेसेंडो, या फिर आईसी को बोल सकते हैं प्री इन्फ्रैक्शनल स्टेज, या फिर एक्यूट कोरोनरी सिंड्रोम, ये उसके अलग-अलग नाम है। Then आपका नेक्स्ट वन है आपका प्रिंजमेटल, या इसी को हम वेरिएंट या वैसोस्पास्टिक Angina, इसको हम लोग बोलते हैं। अब हम देखते हैं एक एक के स्पेसिफिक सिग्निफिकेंस। सबसे पहले हम पहले वाले की बात करेंगे तो द मोस्ट कॉमन टाइप, ये जो आपका स्टेबल है, हम हर बार टॉपिक डिस्कस नहीं करेंगे हेडिंग को, सीधा पॉइंट पे आ जाएंगे। द मोस्ट कॉमन टाइप है आपका Stable Angina. जनरली 90% यही होता है। अगर आप अनस्टेबल के बारे में बात करोगे तो recurrent attack of angina at minimal exertion और इवन एट रेस्ट। जब इसके बात करोगे आप जो पहले वाले की, तो आप रेस्ट करोगे वो ठीक हो जाएगा। दूसरे वाले में ये बार-बार हो सकता है, जब आप थोड़ा सा भी काम करो, मिनिमल एक्सर्शन होगा तो भी शुरू हो सकता है, और कभी-कभी तो ये जब आप रेस्ट कर रहे हो तो भी शुरू हो सकता है। तो ये देखिए रेस्ट करने पे भी प्रॉब्लम हो सकता है। यह है आपका unstable type of angina pectoris. इसके बाद तीसरा जो हमारा प्रिंजमेटल है वह है एपिसोड ऑफ रिकरेंट, जो कि आता रहेगा। लोकलाइज एक्यूट कोरोनरी वैसोस्पाज्म, आपका जो coronary artery है उसमें स्पाज्म जनरेट हो जाएगा। अब coronary artery मतलब एक ऐसी आर्टरी जो आपके हार्ट को ही ब्लड सप्लाई करती है, इसे हम coronary artery बोलते हैं। उसमें स्पाज्म होने के कारण से यह आपको पेन जनरेट होता है। Ischemic heart attack on exertion, emotional, और इसमें स्पेसिफिक सिम्टम ये है कि जो एक्स्ट्रा मील्स हम कंज्यूम करते हैं जो कि डाइट के अनहाइजीनिक होती है, उसमें भी आपको ये प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। इस्चेमिक हार्ट अटैक हो सकता है कब? एक्सर्शन से, इमोशनल कंडीशन से, या कुछ स्पेसिफिक केस के केस में।
दूसरा है आपका अनस्टेबल कंडीशन में progressive atheromatous narrowing of coronary artery, ये प्रोग्रेसिव है, बढ़ता ही जाएगा। एथेरोमेटस मतलब atherosclerosis जो जम चुका है प्लैक, इसको थोड़ा समझाता हूं मैं आपको किसके रेस्पेक्ट में, coronary artery क्या हो जाएगी, नैरो हो जाएगी। ये देखिए atherosclerosis होता क्या है, ये हमारा ब्लड वेसल है। आप यहाँ पे मैं तीन लेयर तो नहीं ड्रॉ कर पाऊंगा क्योंकि थ्री डी डायग्राम बनेगा नहीं, बट ये मान के चलिए कि यहाँ पे अगर प्लैक जमा हो रहा है किसी भी एक तरफ, तो आपके जो ल्यूमेन साइज है ब्लड वेसल का वो छोटा होते जा रहा है। अब यहाँ से कोई ब्लड मूव करना चाहेगी तो उसको एक्स्ट्रा प्रेशर लगाना पड़ेगा और वो ऊपर से निकलेगी, और ये फिर आपके लिए प्रॉब्लम कंडीशन बन सकता है। और यही चीज़ आपके इसी coronary artery में देखने को मिल रही है। Prinzmetal के केस में क्या है, पेन ड्यूरिंग रेस्ट, ये आपके रेस्ट करने पे भी पेन हो सकता है, स्लीप सोते समय भी पेन हो सकता है, and is usually not associated to exercise, जो कि most of the case exercise से एसोसिएटेड नहीं होता, आराम करते करते सोते सोते भी आपको ये पेन हो सकता है। तो तीनों में कैरेक्टरिस्टिक डिफरेंस याद रखिएगा। नेक्स्ट है नो सिम्टम एट रेस्ट, इसके केस में स्टेबल के केस में अगर आप रेस्ट कर रहे हो तो आपको जनरली कोई सिम्टम देखने को नहीं मिलेगा। दूसरा है आपका unstable case. In acute coronary syndrome, अगर जो कोरोनरी सिंड्रोम एक्यूट कंडीशन में है तो देयर इज डिसलोडिंग प्लैक, एक ऐसा प्लैक है जो मूव कर रहा है, that trigger the local platelet aggregation, जो कि आपकी लोकल जगह पे प्लेटलेट के एग्रीगेशन को ट्रिगर कर रहा है और उससे थ्रोम्बोसिस हो रहा है, वहां पे क्लॉटिंग प्रोसेस हो रहा है, which can cause coronary occlusion, जमना चिपकना ऐसा प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, which cause non segment elevation myocardial infarction, जो कि फिर आगे जाकर के हार्ट पे एक्स्ट्रा प्रेशर डेवलप करने लगेगा। इसके बाद जो आपका Prinzmetal है उसमें क्या कहता है, वैसोस्पास्टिक Angina में डिटोरिएट इनटू unstable angina, ये unstable angina में कन्वर्ट हो सकता है। ये आपके जो अनस्टेबल है और Prinzmetal है, इन दोनों का डिफरेंशिएट यहीं पे खत्म हुआ। अब जो आप कंटिन्यू देखोगे वो अंदर जो stable angina है वो पूरा उसी को कंट्रोल कर रहे हैं। तो अगला क्या है, फीचर्स क्या है, सिग्निफिकेंस क्या है stable angina का, symptom due to reduce myocardial oxygen supply और इंक्रीज ऑक्सीजन डिमांड। इसका जो सिम्टम है पेन का वो किस वजह से होता है, दो मेन वजह जो मैंने आपको शुरू में कहा। एक तो ये है कि रिड्यूस मायोकार्डियल ऑक्सीजन सप्लाई, यहाँ पे जितने आपके मायोकार्डियल सेल को ऑक्सीजन सप्लाई की जरूरत पड़ती है उससे कम सप्लाई होता है, इसलिए ये पेन होता है। या तो फिर ऑक्सीजन का डिमांड ज़्यादा बढ़ जाता है और उसकी सप्लाई नहीं हो पाती, तब जाकर के ये पेन जनरेट होता है, ये उसके कारण है सिम्टम के। अगला है fixed atheromatous stenosis of large coronary arteries lead to acidic metabolite accumulation causing stimulation of myocardial pain Mediating nerve ending. ये जो आपका एथेरोमेटस स्टेनोसिस है, खास करके आपके लार्ज coronary artery में, वो क्या करता है, वो जनरेट करता है एसिडिक मेटाबोलाइट्स को, उनके एक्यूमुलेशन को, और फाइनली फिर वो कॉज करते हैं आपके स्टिमुलेशन को, जिसके कारण से मायोकार्डियल पेन हमको देखने को मिलता है। और ये जो आगे जाकर के नर्व एंडिंग में मीडिएट होते हैं और हमको पेन का एहसास होता रहता है। तो ये था सिंपल सा छोटा सा टॉपिक जिसमें हमने बात किया different forms of angina pectoris with their significance. इस टॉपिक को बनाने के लिए हमने यूज़ किया है text book of pharmacology by Prasanna R Bhandari, theme medical publisher के द्वारा पब्लिश किया जाने वाला किताब है। पेज नंबर है 167। हमने इनसे स्पेशल रिक्वेस्ट करके इनके टेबल को रीयूज़ करने का परमिशन लिया हुआ है ताकि आपके लिए इनके अंदर जितने भी टेबल हैं हम सबको रिक्रिएट करके ला सकें आपके नॉलेज के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही। Thank you so much for watching इस वीडियो। नमस्कार, टेक केयर।